मैं हम देखा ज़िए विकास में तो बहुत काफी चीज हुआ है यहां पे जैसे कि अभी आइरपोर्ट अपना है रेलवेई स्टेशन देख लीजे काफी अच्छे हॉस्पिटाल है काफी सब कुछ हुआ है इनका मतलब एयरपोर्ट और यह रेलवेई स्टेशन जो की बना है अभी नया इसमें लोगों का बिजनेस भी बढ़ेगा और ठीक लोग ने मोदी जी को बहुत पास से देखा अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारी अगर की पास ही रहेगा और जहां भी जाना होगा हमें अपन जहलक कह सकते हैं जो आज 30 दिसंबर को हमें देखने को मिली है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आयोध्या में आगमन हुआ है और एक भवे रोट्शों हुआ है लेकिन रोट्शों के बाद यहां पर जो लोग मौजूद है जोनोंने खुद अपने नज़रों से प चोड़ी देव कालिशे यहीं आयोध्या में रहती है प्रेम को देखा आपने जी मिल्कुल आपने कितने पास से मैं बहुत पास है अच्छा कि आप लोग आयोध्या से हैं तो आयोध्या की तर्शपल में समझना चाहूंगी कि रेलवे सेशन का पुनर विकास हुआ है अब आप लोगों को भव्य रेलवे स्टेशन यहां पर मिलेगा अत्यादुरी एक सुविदाओं से कैसा मैसूस कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारे घर के पास ही रहेगा और जहां भी जाना होगा हमें अपने आप से बाइक लो उठाओ चल दो लोगों क्या आप खुद देख सकती है कितना विकास हुआ है कोई एक मलब अध्या कोई नाम नहीं जानता आज देख लिए हर जंगा कहां कहां नहीं इनका नाम है अध्या कापना हम लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है कि डिपिनेशन क्या देना चाहेंगी आप मैं देखा जाए विकास में तो बहुत काफी चीज हुआ है यहां पे जैसे कि अभी आएरपोर्ट अपना है रेलवे स्टेशन देख लीजे काफी अच्छे हॉस्पिटाल है काफी सब कुछ हुआ है बहुत ज्यादा खुछ है आप है और इतने सारे कारिक्रम मोधी जी ने लोग ने मोधी जी को बहुत पास से देखा अच्छा उसकी खुशी भी है क्योंकि पीम को आज इतने करीब से देखा है तो बच्चों में तो उत्सा लाजमी है जहां बड़ों में इतना उत्सा होता है तो छोटे बच्चों का लग कि होता है आप लोगों कि खुशी बता रही है जो जिस यहां से कि यूद्या बदल रही है दिन प्रतिश आप लोगों किस तरह से देखते हैं इससे पहले आयूद्या आए है या पहली बार आए कुछ ऐसा जो यूनीक आपने अब तक आयूद्या में देखा हो और महसूस किया हो कि जो कहीं ना हो और आयूद्या में ही किया गया कुछ यूवा भी हमारे साथ मौजूद है क्योंकि यूवाओं की राये की बिना सबकुछ अदूरा होता है इनसे समझते हैं आप लोग यूद्या से हैं या बाहर से हैं तो मैं आप से समझना चाहूँगी कि आपने वूद और भी देखा होगा जब सडके सक्री होती थी एक से दूसरी गाड़ी नहीं निकल पाती थी और आज जिस रूट पर हम मौजूद हैं अगर यहां पर यह कहना गलत नहीं होगा कि चार गाड़िया एक साथ आ जाए तो निकल पाएंगी अच्छा यह भी समझना चाहूंगी क्योंकि प्यम बड़ी सौगात दे रहे हैं एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन की उसको कितना आप मैसूस करते हैं कि कितना बदलाव होगा इन बड़ी सौगातों से इनका मतलब एयरपोर्ट और यह रेलवे स्टेशन जो की बना है ऐसा नहीं है कि जिनका यहां पर घर वगयरा तूट गया है तो उनको अपना कुछ करने का मौका न मिला हो बाकि यह जान लिजिए बदलाव हो रहा है आप से समझना ने वोल दिया हो अचा बदलाव अगर कहा जाए कि शब्दों में बया करिए कि क्या बदलाव हुआ है कै विकास कुणा दिल्ली अबंबाई अब मौण दिक्कत लाइन के बदलाव के बड़ी वज़ा क्या मनते हैं प्लाइओर बन गया है अभी चोडी करण हो गया रोड एक ही रोड सिंगल रोड था सक्रा रोड था जाने आने में काफी दिक्कत होती ति जाम लगता था यह इस तारीक का एक जलक है अभी 22 जन्वरी को जो भीड़ उम्डेगी उसकी बात ही कुछ अलग होगी एक भव नजारा कि इससे भी खतरनाक 22 जन्वरी को होने वाला है उद्या नगरी में का तयार है 22 जन्वरी के लिए पुरे उत्सा उमंग के साथ पुरा उत्सा मनाएंगे ब कि खुशिया जाहिर करेंगे कैमरा पसंद रहता कि साथ मैं दिपिका उचाएंगे